आप देख रहे हैं दखल न्यूज़ नमस्कार मैं हूँ अन्राग आप देख रहे हैं मेरे साथ बेबाद बात बेबाद में आपका सौकात है आज मेरे साथ जो शक्सियत हैं उनका नाम है मनुज जी आपका बहुत बहुत अभिनाना ने मनुज सिंग मीक के पारे में मैं इतना की सब बता पाऊँगा आपको कि कॉ लोगों को आसान से घर मिल पाएं जिसमें लोग जीवन जापन कर सकें इंका सपना था कि सस्ते में घर कैसे मिलें इसके बारे में बहुत रिसर्च किया और सबसे बड़ी खूबी मनुझ कभी है मनुझ लेखा के हैं लिखते हैं दो पुस्तक हैं परकाई चुकी हैं बड़ा म जो लिखने पढ़ने का क्रम है यह स्कूल के दोरान ही चालू हो गया था और वो बीच में जरूर यह संगर्सों के दर्मियान कोई कि बंदरहा लेकिन उसको आफिर जब रिसर्च करना चालू किया अर्बन डेटा रिसर्च किया जब तब यह लगा कि यह जो सब्जेक्ट ह यह बहुत एक्सपोजरस पर नहीं है जनता को पता नहीं है कि अपनी जीवन बर की कुझी जो एक घर करीजने में लगाता है उससे इंफॉर्म्ड डिसियन नहीं ले पाता है उसको बहुत नफसान होता था अपनी फरटुनिटी के विरोत के बाजूर मैंने कॉलम्स लिखन के अर्वन डिवलिमेंट पर चालू कि एकास करके रियर स्टेट पर ताकि जनता अवेर है कि वो कुछ तरह के डिसियन ले रही है और वो डिसियन इंफॉर्म्ड डिसियन है या नहीं है एक कई बार आपसे बात होती थी तो आप कहते थे कि मकान ऐसा होना से यह कि जो आदमी की हैसियत है उसमें वो मकान खरेक पाए आम आदमी मकान खरेक पाए निशित रूप से हमारा जो देश है वो उसमें आपर कैप्टा इंकम बहुत नहीं है मद्रप्रदेश में तो और भी कंब है. हमारा मद्रप्रदेश की प्रिट्वयक्ति आया, जो राश्ची होसाथ है उससे ही कंब है तो हमने शुरु से प्रयास किये और यह शम्जा भी कि मकान तो या तो किरायेपर रहेगा आदमी आपना मकान करी रहे गए. अपना मकान का किराय का जो रेशियो है वो फिट नहीं है हमारे मत्कुतेज में इमाई बहुत ज्यादा आती है और बहुत कम किराय पर मकान में जाता है तो काइदा तो यह कहता है कि किराय से रहना चाहिए ज्यादा वाइस डिसिजन है आज भी आपको ऐसा लगता है कि किराय पर रहना चाह तब तक वो मैच नहीं हो पाता अब करती थी लेकिन जब से रगलाइज हो गया है इस तरह के बिजनेस रिगलेटर्स आ गया है अब आप देखेंगे कि बहुत तेजी से कीमतें नहीं बढ़ेंगी आये बाद जरूर है कि हमारा बड़ा देश से बड़ी हिंसंख्या है और सब से जो है आपका किराया नहीं बढ़ रहा है इन्वेंट्री जैसे से ज्यादा होईगी मकानों की या कमर्शिल स्पेस की वैसे वैसे आप देखेंगे कि किराया कम होते जाए आपने जब शुवाले बनाया तो उसकी पीची सोच क्या थी मैं 1985 में जब इस बिजनेस में आया तब वह दौर था कि कॉलनाइजिंग या मकान सरकारी एजिंसे मनाती थी आउसिंगोट बीडिया या फिर कुछ कुछ कॉप्रेटिव सोसाइटी थी जिनको यह अवसर उपलब थे क्योंकि उस समय अर्बन से लिंग एक देश का लागू था तो एक अर्बन अरिया में आप प्रदेश था जिसमें इस पर अड़ाप्ट किया और यह अर्बन से लिंग एक खतम हुआ नाइटिन नाइटीएट में दिवेशिंग जी की सब सरकारती वह आउसिंग प्वालिसी लाए माधिपदेश में और फिर यह आउसर मिलना प्राइविट डवलिपर्स को चाले हु तब यह समय भी आया कि आप एक ब्रैंड होना ज़रूरी है दोर जो है वो मीडिया का आचुका था टीवी और बाकी प्रिंड मीडिया ही सब जो है वो ब्रैंड बनाने में अच्छी भूम कहने बात थे तो लोगोंने ब्रैंड बनाना चाले गया तो हमने भी उसी समय अच्छी वाला है नाम भी इस आसाय से रखा कि जो भी अपना मकान लेता है वा निश्ट रूप से चाहता है कि उसका मकान इसको खूप फले तो शुब वह आला है उसका शुब हो यह सुच्छी साहित से मनुज बच्पन से जोड़े रहें बच्पन से कविताय करबटें ल ग्राग के साथ दोकेबाजी कर जाते हैं यह बहुत जेलना पड़ा है इसके तरह जो बाकिए इमानदारी से काम करते हूं वे बिल्डर उनको भी शक के दाएरे में रखा जाता है और ऋसारे विसाय और कुछ लोग्यां अगया श्क्राब लोग भी हैं और जो फ़ीनियंश जादा और अर्यूंदा इसके ज्यादाग करतें अगर इसको नुकसान भी बड़ा होता है लेकिन जो कीमतों का अंतर है एक जो वैद करनाइजिंग करने में वह बहुत बड़ा है तो आप देखेंगे कि किसी भी शहर में जो लीगल या जो प्रपर करनाइजिंग है उससे कई गुना ज्यादा लीगल या अनॉगनाइज परनाइजिंग या मकान बनते हैं और जब अनॉगनाइज है या या लीगल नहीं है तो निश्य दूख से हम अधोके की समभावना बढ़ जाती है हम ने जब से बिजनेस चालू किया तो ये इस बात का ध्यान रखा कि जो दूसरे सिद्धामतें किसी भी बिजनेस के उनको अपनाया जाना चाहिए अगर लॉं लेकिन गौपाल कडाई में सामिल होने में उसको टाइम लगे लेकिन पिछले तस बारा सालों से मद्यकदेश भी कडाई के साथ है मद्यकदेश के साथ है लॉज जो शेहर है वो भी सामिल है मैं लंबे समय से उपाध्ध्यक्ष रहा हूँ और spokesman भी रहा हूं मद्यकदेश कडाई का गठन करने के बीछे कारण यह था कि उन्होंने कोड़क बनाया कि आप जो प्रॉपर बिजनेस को करेंगे और किसी तरह का नुकसान प्रस्टमर करना हो यह कोशिश करेंगे और जो अच्छे सिद्धान थे किसी भी बिजनेस पर चलेंगे दूसका अपर उसकी बात तो अगर सरकार ये करती है कि जो रेरा इस्टेट प्रोजेक्ट नहीं है तो अपना पहएट कर्लेंजिंग रुख जाएगी अभी होता ही है कि कोई भी एक भूमी ली जाती है उसके टुकडे करके भीज दी जाते हैं उसमें क्या इन्फोस्सेट डवलिपल नहीं किया नहीं किया और ये बहुत ज्यादा हमारे सहर में देखा जाता है इस तरह के जो बिल्डर हैं, इनको अब जिल जाना चाहिए, बहुत अतीक ही है. अब होता ही है कि सरकार से जब इस बारे में बात की जाती है, तो सरकार का कहना ये रहता है कि बहुत माइग्रेशन गाउन से सेरों की तरफ आता है. अब उसके पास च्वाइस ही है कि जतना पैसा उसके पास है, तो सरकारी जमीन पर कब्जा करके जूगी बना लिए या उसके थोड़ा बहुत पैसा है, तो कम कीमत में जहां भी मिल रहा हो करीट के मकान बना लिए. इसे में उसानगुती के चलते या फिर सरकार जो आवास नहीं उपलब्द करा पाती है, तिसंक्या में नाइरेशन होता है, उसके करण थोड़ा सॉफ्ट करने सरकार कर रहता है, पर इतनी बड़ी जन संक्या में मुझे लगता है, यह सॉफ्ट करन भी पड़ेगा है, मकान लेने के लिए सिस्फ रस्ता मिलने के कारण बाद में जरूब परिशान होता है कि उसको कोई उसको ना कहीं मॉट्गेज रह सकते हैं ना उस पर लोन मिलता है, और वो मतलब पीछे अपने बाद अपने वारिसों के लिए कोई अच्छी संपत्य नहीं छोड़ जात मैं अभी पदादिका रही हैं, उसके पहले 1982 से लेके अब तक NSUI के जमाने से लेके यूट कॉंगरेश तक तमाम सारे विवेंद पदों पर कॉंगरेश के रहे, कुछ बदलाव कॉंगरेश में लगा इस वरा में? जब हम कॉलेज में थे, मैं पहला साथ जब कॉलेज का था तभी कॉंगरेश की विचारधारा से जुड़ाव हो गया था, NSUI 1982 में ज्वाइन किया, तुनों तरह की विचार था नहीं, उस समय कॉलेजेज में थी, ABP भी भुगा करती थी, NSUI भी भुगा करती थी, लेकिन जो जो समाव ऐसी विचार था, वो कॉंगरेश के साथ था, तो इधा रुजान जादा रहा, उस समय की राजनीती होता लगती है, उस समय के जो लीडर्स थे, सीनियर वो, उनका काम करने का तरीका, और आज मैं बहुत परह के उस समय विरोधी पार्टियां भी बहुत कम थी, त को देखते हैं, तो समझ में आता है कि कॉंगरेश जो अपनी विचार थारा से चंती रही इतनी दिनों, उसको काफी अफ़ी अफग्रेट करने की जोट लगती है, क्योंकि सामने जिन से आपका मुकाबला है, वो बहुत आगना इस तरीके से राजनीती कर रहे हैं, आज करक हैं, तो बदलाव हैं, काफी बदलाव हैं, हम उस समय के नेताओं को आज के दोर में भी जब देखते हैं, तो उनके भी बहुत थीक कह रहे हैं, मुझे लगता है कि बहुत सालों बाद एक कोई ऐसा अधेक्स कॉंग्रेस में बना है, जो इस तरह के विचार रखता है, नही कोई चलता रहा कॉंग्रेस में, क्यों के सामने चनौतियां भी नहीं थी, अब तो बदलना ही पड़ेगा, कोई दूसरा ऑप्षन है नहीं है, मनुस से कैसे हुए मनुस सिंग मीख, क्या कहती है मनुस की कविताएं, इन सब पर बास्ची जारी रहेगी, फिला लेते एक आप देख रहे है तकल न्यूज आप देख रहे है तकल न्यूज वेबाग बात में आपका एक बात परसे स्वागात है, मेरे साथ बहु मुखी प्रतिभा के धनी, मनुस सिंग मीख, इस्टूडियो में मनुस सिंग तक सोज में आता है मैं जब स्कूल में था, सायद आठवी नौमी की बात है, पिता जी सरकारी नौकरी में थे तो पूरी पढ़ाई जो है, उस हच की विद्यालियों में ही उस दर्मयान ही अकबारें पत्रिकाएं किता जी पढ़ा करते थे उनको पढ़ते हुए पढ़ने का शौक पनुए पर लिखने का भी शौक पनुए तो नौमी क्लास से लगातार में लिखता रहा, उस समय ये बाकी कभियों या लेकों को पढ़ता था तो उनके नाम के आग जोड़ा तब से मैंने देखा कि लोग मुझे मनोज सिंग की वजाए मनोज मीक ही बुलने लेको जायतर मिलनेवाल लोग मीक ही बुलते हैं पहला नाम भी थोड़ा कम बंदा है मीक का जो मीक है अग्रेजी सब्द है इसका जो हिंदी अर्थ है वो सौम में है विनम्र है और मुझे उस समय लगा कि संबवता है मेरे मिजाद से मेरे सुभाव से मेल खाता होगा बाद में लोग ने कहा भी कि आपने नाम जो है बल्कुल अपने मिजाद के रखाया तो मु तो नाम तो आप में भूत ठीक चुना है। एक किताब आपने लिखी थी, सुख संपति घर आवे। अब शुर्ण है। उसमें लग राथा कि मनुसिंग्विक एक दाशनिक भी है, मनुसिंग्विक वाष्पुशाश्ति भी है, मनुसिंग्विक कहीं जो घर है। मकान तो बहुत लोग बनाते हैं, वो घर बनाने की बात करते है। जब मैं अर्बन डेटा पर रिसर्च कर रहा था तो मैंने देखा कि गुरे देश में अर्बन डेपलोप्मेंट पर हिंदी में कोई लिटरेशन नहीं है जो लोग अर्बन डेपलोप्मेंट को पढ़ना चाहते हैं अब चुकि अबनाजेशन बहुत तेज हुआ पिछले 10-15 स जालों में तो यह इसकी अवशक्ता लगती थी और हिंदी वासी स्टेट में भारी संक्या में पॉपलेशन है उनके पास यह अवसार नहीं था कि वह हिंदी में इसको पढ़ पाएं अंग्रीजी में मिलता था यह पढ़ने के लिए तो अर्बन डेफलिप्मेंट रियर किताब रही और यह उस ताइम की बेसलर किताब रही शुक संपति गराव हर जगे देखने को आज भी मिल जाती है और सभागर से उस समय अर्बन डेफलिमेंट मिनिस्टर के इंडर में पामलाज जी हुआ करते थे उन्होंने इसे अन्वेल किया उन्होंने भी बहुत ताज गए अन्हों करती है हम लोग जब भी मांगते है चाहे किसी भी दिवी रीवता से मांगे तो इशारों ही मांगते हैं सुख संपत्धी घर आवे अले के यह मेरा जो मेरी जो कंपनी के घ्रदेंच ने स्बालें उसकी पंच्राइन हैं कंसे मिंटेतन हरे. मुझे लगता है कि अपने जो पुरानी चीजे हैं और जो लाइने हैं, जो लंबे समय त PROक्राइटें. दूसरी किताब से मजगे थेोग यहां. यह दूसरी किताब, और मतलब अभी कम से कम तीन किताब हैं, इस साल मुझे लगता है कि हाप आएगगे, कि पुछले कई सालों फिर इससे ब्यान नहीं दे पाया, इस मुझे लगता दो किताब और कभ्रिश करता हुआगा उसमें एक कविताओं की किताब ही होगी, अर अब औ देवल्लमेंट के दो वल्लिमा भी हो रहा है। मनुझ ने बताई कि वो मीक कैसे बने और जब मीक बने तो जाहर के कविताय लेक्तों में कुछ कविता सुनाई है ना जो हुआ कविताय पिछले लजबिक साले में काफी लिखी शुरुवात की जो कविताय थी वो तो अब डिजिटल फॉम में मेरे पास नहीं है। हाल में लिखी गई कुछ कविताय हैं। भॉपाल से मेरा बड़ा लगा और मेरे मानना है कि आपके ऊपर कही तरह के रिन होते हैं जब से आप पैदा होते हैं एक तो जनुस्तान का रिन होता है दूसरा कर्मस्तल का रिन होता है तो मुझे हम इससर से लगा जहां आपकी भॉपाल के भॉपाल से के बारे में एक कविता मैंने लिखिये मैं आपको सुनाता हूं इसको भॉपाल गहन कह सकते हैं। कि पीडियां हैं पहले और बाद के पुरा चित्र भी, भीम हैं और उनके आकार की बैठकाएं भी, स्टूप हैं बुद्ध और उनका बोध भी, किलेदार हैं महल और मन्नतों की मजार भी, कि राजा भोज हैं बेगम और रानी से सवाल भी, गंगु है और गंगा सागर तर्ताल भी, इसी वो हम हैं सिवाले और महालिंग भी, मिनारे हैं धाई और कई सीडियों की इदगा भी, तो द्योग हैं मिलों और चिम्नियों का खौफ भी, विक्राल है काल और रसाइनों से रिहाल भी, पासाण हैं बौध परमार, गौण और अफगान भी, बोजपाल है भूपाल और आज मेरा भूपाल भी, पूरे भूपाल को आपने, आप भूपाल की जो सब्वेत्याय उसको कविता में समीटा, मनुझ, राजनीतिक सोच और दूसी तब कविता हैं, इस ताजमिल कैसे बंगता हैं राजनीति और सहाईतिया कविताओं का तो बहुत लंबे समस्ते जड़ा उठा है, मैं आपको बताओं अभी पिछले साल के बजट के दौरान एक कविता मैंने लिखी जो नेशनल चैनल पे खाथ करके रेवीज कुमार जी ने उसको पढ़ी और काफी पॉपलर हुई तो आप जब रिवस्ता के खिलाफ लिखते हैं तो मैंने देखा है कि वो चीजें तीजी से पाफलर होती हैं और ऐसे मौके हमें से रहने सा रहते हैं कि आप अगर खुली आखों से चीजों को लिखते रहें तो ऐसे उसर आने पर लिखना भी चाहिए मेरा मानना है हमने देखा कि किछले कुछ सालों में जब से अर्प्रवस्ता में नंदी का दौर चाले हुआ हला उसी पीड़ा के चलते हैं मैंने कई इस तरह के उद्वार एक अविता हैं लिखी हैं जो इंट्रिमेट पे खास करके काफी पाफलर हैं आसकल तो बढ़ा असान है किसी जी पोटल पे आप पड़ सकते हैं पड़ सकते हैं आपनी चीज इसमें प्लेस करें तो अच्छी आप को जहां भी पहुंचना हो पहुंच जाती है लिखने के करम को मुझे लगता है अमराग यह आपने लगाता आप देखा है आप जब दकल को लिखते थे एक टाइम पे अपने पोटल पे तो आपने भी कही आर्टिकल लिखे मेरे अपढ़े हुए जहां वो तकासित किये हैं इसी नवाचार करने के करम में जो कंगर्स के कंप्यूटरेजिशन का प्रस्ताव किया था 1994 में उस धर्मियान मेरा पहले टीवी इंट्रिवी देन्वाग जयाद नहीं लिया तो यह नवाचार करते रहना या समय के अनुसार ववस्ता को चेताते रहना यह मेरे सभाव को हि आप पार्टी के लिए सूचते रहे पार्टी के लिए थिंक तेंका काम करते रहे तब यह कभी चुनाव राजनीती का मेरा कभी इंटर्स नहीं रहा एक दौर साब मुकेश नायक जी के सबसे करीबी वेक्ती होते थे जब मद्दो प्रदेश के एजूकेशन मिनिश्टर थ आया और राजनीती के प्रमुक हिस्सा है मैंने उनसे ही सीखा है आज भी उनसे वैसे ही संबन्द है लेकिन चुमावी राजनीती का कभी विचार आए नहीं है जरूर है कि जो भी तरकार है और अगर वो ग्रोथ के बारे में शेहर के बारे में जो भी सोचती है तो उसमें जरूर साथ खड़ा रहा है आपको याद होगा कि जब बोपाल जब 2014 में जब चुनाओं के बाद यहां से सांसर्ट किम के गए और अपने सहर को कैसा देखते हैं और इसकी उस्पी काया और आगे कैसी ग्रोथ देखना चाहते हैं तो मुझे यहां के जो हमारे मानी प्रफ़ा बना दीजिए मैंने उनको प्रफ़ा बना के दिया उन्होंने प्रफ़ान मंतिजी के सामें रखा भी प्रफ़ान मंतिजी ने खूप तारीपी की कि इस नजरी से भॉपाल को नहीं देखा गया हाला कि इस पर आगे कुछ नहीं हो पाया अभी लोगसाब अलग जी को बत्षावत विए थे सामिल किया उनने का कि नहीं बहुत अच्चा बत्ता है रहा है रहा हुप सभाम करना चाहिए उन्हों करनान क्षेया Зем इसबार का शुनाव समख से थोड़ा परे है और या तो जो पैटन है वो सोच का वो कॉंग्रेस नहीं समझ पा रही है या आम लोग भी उसको नहीं समझता है कि ऐसे पर नहीं होंगे यह तो कभी सोचा नहीं था कि मझे लगता अब डेटा को और पैटन को बहुत बारीकी से पढ़ने वाले लोग और ऐसे नेता हमको लगेंगे क्या बदना होना कि यह कॉंगे नहीं रिसर्च ओरिएंटेड काम करने पढ़ेंगे अब पूरा देखिए आने वाला दौर डेटा का है आने वाला के आज भी अब मैं लंबे समय से कह रहा हूं मैं 1998-1999 से डेटा पर काम कर रहा हूं से हम बहुत डेटा अब डेटा अब नहीं चाहिए अज तो बहुत मातरा में अरुनिस सो चोरानबे में मनुछ सही में एकने कॉमरेस कप्रों बैटक एक चित्थी रिकिती इसकी बहुत चर्चा होई अब कहदा कि वगको फूटली कंपूटर पर जाना चाहिए हमारे पास डेटा होना चाहिए और पर हमको रिसर्च करने चाहिए उसके बाद अपनी नितिया बनाना चाहिए यही जरूर मैं देखता हूं इतनी चित्थिया और इतने सुजाव आते हैं वो बंडल बनाकर रग वरिष नेता है वो उनके अनभावों का लाग तो पार्टी को लगेगा ही लगेगा लेकनो बाकी इस तरह के नेड़ा है मुझे लगता है कि जो जो खेंडरी हमारे लीडर से वो किस तरीके से लेता है इतना है तो सारे खुद असमंजर्स में राहुर गादी जी कह चुकि ह कि मैं इस्तीफा दे रहा हूं मुझे अब अद्दक्ष पत्पे ना रखा जाए तो आपको लगता है कि कुछ नया कैसे संब़ उपाएगा है मुझे लगता है यह चेंज है चेंज हम ऐसा परक्रती का नियम है और इसको पॉसिटिजली लेना चाहिए पार्टी अब नए सि कि अब पूरी पॉपलेशन में आप देखेंगे कि जाएतर यूथ हैं तो लिडरिस्टिफ में किरनी यूथ हाना चाहिए और उनकी जो उर्गा है उसका इस्तेमान मिलेगा उनका जो आज हमने और आपने पढ़ाई किया और आज के बच्चों ने जो पढ़ाई किया आज अब हिना आज मीना असमान का फरक है तो उनको नहीं लेंगे या उनके साथ इंठेक नहीं करेंगे उनको लिडरिसिम नहीं देंगे तो मुझे लगता है कि पीच्छे तो कही नहीं रही जाएगा और आगे दो लानीं को तो लिगा इस बाकर दिया या से बेचारिक तो ये यह कारण हो सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि जो प्रिजन्दी पार्टी है या जो दूसी पार्टी जिसने चुनाव जीता है, वो चुनाव लड़ने में उन्होंने जो महरत हासिल किया है, जो सक्षंता या जो अगनाईस तरीके से लड़ते हैं, वो तरीका हम उस इस लगता है, वीजेपी बहुत अगनाईस है, वो सुझाव भी आपने पार्टी को लेगा है, कभी मौका मिलेगा और पूछ आएगा ज़रूर इस बारे में आपना पक्छे लखनेंगा, क्योंकि पहले कॉंगर्स में यह होता था कि अबर कोई साहिज से जोड़ा गुआ है, क अबर को बड़ा पदों से नवाजा जाता है, हमारी प्रदेश में बार कभी दरागी एक आपकी परंपरा के विखती रहे, तो कविताएं भी लिखते से, रायमिती भी करते से, और वो कविताओं से पूरा सदन देना के लखते से, इस चीज़ां क्यों नहीं हो पाते हैं, क इसी कुछ चीज़ां मिसिंग रही आई होगी इस बीच में तभी पार्टी इस तर पर आगई होगी है, लेकिन जो भी अच्छी परंपराय हैं, उनको मुझे लगता है कि कॉंग्रेस कुछे अडॉक्त करेगी, और ऐसा नहीं है कि प्रतिवाओं को कॉंग्रेस में लिया न हैं और जिनके अपने अनुगाव हैं उन लोगों को सामिल करेंगे अगर लिडिशिप में तो मुझे लगते कि ज्याद अच्छे परणाम तो निसी पूप संदेंगी आप लगतार मनु सिंह मिक को सुंगे थे जिन्होंने घर के बाद राइनिती राइनिती की बाद साहिक इनों किसम की बाते हम से की और कॉंगर्स के लिए उनकी सिर्फ एक ही सलाह है के कॉंगर्स को रिसर्च ओडियंटेड और डेटाबेस काम करने परोंगे और तमाम सारे जो नए लोग हैं उनको मुझा देना कुलेगा उसके बाद कॉंगर्स की स्थिपी बढ़ सके लिए आप से फिर मुलाखा को भी तब तक के लिए इजाज़ी जिन मुझा आप देख रहे हैं तक अलियो